हेलो दोस्तों, आपको स्वागत है हमारी चैनल कंट्री राइड में। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो आज हम घूमने जा रहे हैं वैष्णो देवी, जो कि राउरकेला में है और और इसको मिनी वैष्णो देवी के नाम से भी जाना जाता है। आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं मैं इस वीडियो में। आप यहां तक कैसे पहुंचेंगे, यहां पे आप सीढ़ी कितना सीढ़ी आपको चढ़ना पड़ेगा, अगर आप स्टेशन से आ रहे हैं तो ये कितना दूरी पे ये मंदिर है, आपको मैं डिटेल्स बताता हूँ। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम रुके थे शुभम होटल में, जो कि रेलवे स्टेशन की बहुत ही नज़दीक है। ये बहुत ही रिजनेबल है और इसकी जो सर्विस है वो बहुत ही बढ़िया है, इंक्लूडिंग होटल। होटल भी बहुत ही बढ़िया है और यहाँ का जो स्टाफ है बहुत ही फ्रेंडली है। अगर आप कभी भी यहाँ पे आएँ, राउरकेला आएँ, तो मेरी रिकमेंडेशन है कि आप शुभम होटल पे ज़रूर रुकिएगा। ये रीज़नेबल है और बहुत ही कन्वीनियंट भी है और ये स्टेशन से बहुत पास है। तो आप देख रहे हैं कि रेलवे स्टेशन से हम एंटर होके हम दूसरी साइड पे जा रहे हैं, क्योंकि जो वैष्णो देवी का मंदिर है वो रेलवे स्टेशन से ऑपोजिट साइड से बहुत ही नज़दीक है और वहाँ से जो ऑटो बीस रुपए में आपको मंदिर तक छोड़ देता है। तो हम फ्लाईओवर के रास्ते से दूसरी साइड पे हम जा रहे हैं अभी। तो वैष्णो देवी का मंदिर यहीं से पहाड़ी के ऊपर आपको दिख जाएगा वेरी क्लियरली। तो यहीं से हम ऑटो लेके मंदिर के तरफ अभी हम चल दिए। जय माता दी। तो अभी हम पहुंच गए माता का मंदिर। तो ये है हमारा फर्स्ट स्टेप। तो यहाँ से हम छह सौ सीढ़ी मिल के चढ़ेंगे और साथ में इसका जो नेचुरल ब्यूटी है वो भी देखेंगे और ऊपर जाके हम माता का दर्शन भी करेंगे। तो चलिए मिल के चलते हैं और माता का दर्शन करते हैं। तो फाइनली छह सौ सीढ़ी चढ़ने के बाद हम पहुंच गए माता का मंदिर तक। तो यहाँ से राउरकेला का जो सिटी व्यू है और यहाँ का जो राउरकेला स्टील प्लांट है, मेन मार्केट और स्लम एरिया बहुत ही ब्यूटीफुल यहाँ से दिखता है। तो चलिए, तो ये है मंदिर का जो सीढ़ी है। तो ये सीढ़ी होते हुए हम लोग अभी माता का दर्शन करेंगे। तो देखिए ये है, ये हो गया फर्स्ट सीढ़ी, ये हो गया सेकंड सीढ़ी तो सेकंड सीढ़ी के बाद हम लोग गुफा के अंदर से होते हुए हम लोग वैष्णो देवी का दर्शन करेंगे। तो जय माता दी, सबका भला करे। आप लोगों का भी ये वीडियो के थ्रू से आप भी माता का दर्शन कर लीजिए और माता का कृपा भी आप यहीं से आप ले सकते हैं। तो देखिए ये जो है बहुत ही पतला वाला रास्ता है, जब भी आप आएंगे थोड़ा ध्यान दे के आएंगे क्योंकि सर पे लगने का बहुत ही चांस है और बहुत ही बढ़िया प्लेस है। आप देख सकते हैं, आप गुफा के अंदर से होते हुए आप दर्शन करेंगे माता का मंदिर, क्योंकि बहुत ही लो लेवल पे आपको जाना पड़ेगा। देखिए आपको दिख रहा होगा माता का मंदिर और ये है जो कि हनुमान जी, आपका सबका भला करे। तो यहाँ पे भी थोड़ा स्टेयर है, आपको देख के जाना पड़ेगा क्योंकि इतना बड़ा पत्थर है तो सर पे लगने की बहुत ही चांस है। तो जय माता दी। अभी माता का दर्शन हो गया, तो ये आप माता का दर्शन कीजिए यहीं से। तो जय माता दी। तो इतना दूर आके माता का दर्शन करने करने के बाद बहुत ही अच्छा लगा। जय माता दी। तो माता का दर्शन हो गया, प्रसाद भी मिल गई। तो अगर यहाँ पे अगर आप धूप दीप अगर लगाना चाहते हैं तो आपको बाहर जाना पड़ेगा। तो हम बाहर होते हुए अभी हम लगाएंगे। तो यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा ओपन स्पेस है और ये पहाड़ी के ऊपर होने के कारण आपको राउरकेला सिटी बहुत ही क्लियर दिखेगा और यहाँ का जो ठंडी हवा आपको माइंड को बहुत ही शांत करेगा। तो आप जब भी यहाँ पे आएँ तो कुछ टाइम के लिए आप यहाँ पे बैठिए ज़रूर और माइंड को आप शांत कीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये जो पहाड़ी के ऊपर से इसकी जो नेचुरल ब्यूटी है, इसको आप इसको आप बहुत ही खूबसूरत अंदाज से आपको इसको एंजॉय कर सकते हैं। और साथ में इसकी यहाँ से राउरकेला का सिटी को देखने की जो अंदाज है वो कुछ अलग टाइप का लगेगा, मतलब माइंड ब्लोइंग ऑसम। तो अभी वैष्णो माता के दर्शन के बाद अभी हम लोग जा रहे हैं भैरवनाथ मंदिर में, जो कि ये पहाड़ी के थोड़ी सी ऊपर है। तो वहाँ पे चलिए हम दर्शन करते हैं। लो हम आ गए भैरवनाथ के मंदिर पे। तो यहाँ पे थोड़ा दर्शन करके फिर हम नीचे के नीचे हम लोग जाएंगे।
तो ये है मंदिर के ट्रस्टी के लिए, जो आप अगर मंदिर के डेवलपमेंट के लिए अगर आप कुछ दान दक्षिणा देना चाहते हैं तो दस बीस पचास रुपए के यहाँ पे रसीद मिलती है। तो आप जब भी यहाँ पे कुछ दें तो रसीद कटवा ले ज़रूर, क्योंकि ये मंदिर में डायरेक्टली जाएगा, किसी पंडित के हाथ में नहीं जाएगा। तो रिक्वेस्टफुली अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे अगर कुछ आप डेवलपमेंट या कुछ दान दक्षिणा देना चाहते हैं तो यहाँ पे रसीद ज़रूर कटवा लें।